किसान सातियो, नमसकार मैं अपनी सिसौधिया किसान सातियो, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अल्टर नेरिया लीफ स्पॉर्ट डीजिज के वारे में जिसको हम अल्टर नेरिया लीफ ब्लाइट के नाम से भी जानते हैं देखे यह जो रोग होता है एक फंगलज जनित रोग होता है जो हमारी फसलों पर अटेक करता है यह जो अटेक करता है जो हमारी फसले ब्रेशी का क्रॉप होती है उन में जादा अटेक करता है ब्रेशी का मतलब जो जैसे की बंद गोपी पत्ता गोपी जो कैबेज अभी इसका आइक काफी जादा देखने को मिलता है प्लूख्यते है के काफी यदि यहका आज की इस वीडियों हम इसके वारे में डिटेल में समझेंगे कि इसको identification आप कैसे करेंगे यानि कि क्या इसकी पहचान होती है क्या इसके symptoms होते हैं और ये कम हमारी फसलों पर attack करता है कितना ये नुकसान हमारी फसलों को पहुचा सकता है और इसको कैसे control करना है इसके control के लिए जो best फपूंदी ना सक है उनकी भी हम इस वीडियो में बात करेंगे तो वीडियो काफी informative होगा वीडियो को like कीजेगा चैनल पर नए हैं तो subscribe कीजेगा और जादा से जादा इससे share भी कीजेगा other farmers के साथ ताकि यह जो information है उन तक भी पहुंच सके और वो भी इसके कुछ लाप उठा सके तो चलिए जानते हैं दीखे अल्टरनेरिया leaf spot digit जैसा कि मैंने बताया कि किन फसलों के अंदर देखने को मिलता है बंद गोवी, फूल गोवी ब्रोकोली, कोल रभी और जो हमारी केल क्रॉप है उनके अंदर हमें यह देखने को मिलता है तो दीखे इसमें क्या होता है सबसे पहले यह जो एक फंगजन त्रोग होता है यह जब हमारा temperature डाउन होता है 30 degree Celsius से नीचे temperature होता है और क्या होता है उस time पे हमारी जो पत्यों पर जो पानी है की बूंदे हो लंबे समय तक जमी रहती है फसलों की पत्यों पर जैसे कि जब temperature अभी का डाउन चल रहा है 30 और नाइट का temperature 30 degree Celsius से नीचे जा रहा है और अभी क्या हो रहा है कि ओस पड़ती है ओस की वज़े से जो पत्या है वो गीली रहती है नम रहती है तो यह fungus germinate होकर के हमारी फसलों को infected कर सकती है यह इसके लिए अनुकूल वातरणन है जो अभी चल रहा है तो यह हमारी फसलों पर attack करती है इसका attack जो होता है सबसे पहले फसल की पुरारी पत्यों पर देखने को मिलता है यानि कि जो symptoms है जो इसके लक्षन है वो नजर आते हैं नीचे की पत्यों पर बंद को भी फूल को भी में आप देखेंगे कि नीचे की जो पत्या है उन पर इसके symptoms नजर आएंगे symptoms कैसे नजर आते हैं कि शुरुवात में pin के आकार के छोटे-छोटे धब्बे आपको नजर आते हैं pin के type के धीरे-धीरे जो धब्बे हैं बड़े होने लगते हैं और जब ये धब्बे बड़े होते हैं तो आप देखेंगे कि इन में क्या होता है बीच में ये ब्राउन कलर के काले भूरे रणके होते हैं दब्बे और उनमें एक circle सा होता है ring type में आपको देखने को मिलेंगे धब्बो के अंदर जो ring छले के type में देखने को मिलेगा तो समझ जाई कि अल्टरनेरिया लीफ स्पॉर्ट इजिज है और बाद में उस दब्बो के चारो तरफ पीला पन भी आपको देखने को मिलेगा तो इस तरीके से आप इसको identify कर सकते हैं इस तरीके के symptoms हैं तो समझ जाई कि अल्टरनेरिया लीफ स्पॉर्ट है यानि कि जब धब्बे बड़े होते हैं तो आप देखेंगे कि उसमें ब्राउन कलर का दब्बा होगा बीच में और चारो तरफ पीला पन होगा पीला आभा मंडल होगा और जो ब्राउन कलर का दब्बा है भूरे कलर का बीच में उसमें रिंग क्या आकार के आपको छले नजर आ जाएंगे जब आप जहान से देखेंगे तो समझी अल्टरनेरिय लीफ स्पॉर्ट डेजिज का अटेक है जब यह धब धीरे धीरे बढ़ते हैं तो पूरी पत्यों को infected करते हैं पूरी पत्यां हमारी infected हो करके और पत्यां गिर जाती हैं ज़ड़ने लगती हैं जिससे हमारा production में काफी बड़ा loss हमें देखने को मिलता है जो हमारा curd है वो भी छोटा रह जाता है अगर आपकी पत्ता गोवी में अटेक किया है तो curd छोटा रहेगा उसी तरिक्ये से और फूल गोवी में भी कड छोटा रहेगा हम देखने को फैल कर वो भी पेकार हो जाता है तो इस तरीके से जो इसका इनफेक्साना वो बढ़ता है और बहुत बड़ा loss यह हमारी फसल को पहुंचा सकता है तो इसको हमें जैसे हम देखते हैं तो सिम्टम्स नजर आए तो हमें इमिटेट इसको कंट्रोल कर लेना चाहिए कोई भी अच्छा bud6 का इस प्रे करके इसको कंट्रोल करने के लिए पोई आप को कंट्रोल ने के लिए बैस जो प्रस डहाएं 기 जो हमें 75% देखने को मिलता है, powder formulation में आता है, तो आप इसका spray ले सकते हैं, contact action से काम करता है, लेकिन ये रोग आने के बाद भी अच्छे से control करता है, ये infection को आगे नहीं बढ़ने देता है, वहीं पर रोग देता है, और अच्छे से फिर हमारी जो पतियां वो healthy होती है, लेकि इसके आप कम से कम दो spray ले, seven days का gap रखते हुए, दो spray आप ले सकते हैं, और इसके साथ चाहे तो आप कोई भी insecticide का attack है, तो वो भी आप इसके साथ मिला सकते हैं, इसके साथ जो insecticide सारे compatible हैं, आप कोई भी ले सकते हैं, यदि DBM का attack है, तो कोई भी insecticide DBM पे काम करता है, तो वो भी इसके साथ मिला सकते हैं, क्योंकि cabbage में DBM, diamond back moth, उसका attack काफी ज़्यादा देखने को मिलता है, तो वो इसके साथ मिला कर भी spray आप ले सकते हैं, कोई दिक्कर निया, लिकिन एक हपते के अंदर से minimum 2 spray आपको करने हैं, तो जो कीठ है, वो अच्छे से control हो जाएगा, डोज जो रखनी है, इसकी पौधा अगर छोटा है, तो दो ग्राम, वर्मन्त की क्रॉप है, तो दो ग्राम और बड़ी क्रॉप है, तो 2.5 ग्राम पर लीटर तक भी आप जा सकते हैं, तो उसके एसाब से आपको spray लेने लना है, प्रिवेंटिव के तोर पे, तो जो रोग ह उसको ये कंट्रॉल कर देगा, और क्यूरेटिव के तोर पर भी, यानि कि रोग आ भी चुका है, तो उसको वहीं पर ये रोग देगा, आगे नहीं बढ़ने देता है, और अच्छे से ठीक करने का काम करता है, तो दो spray आप ले ले लेंगे, तो जो रोग है, वो कंट्रॉल देता है, तो इसके भी आपको दो spray लेने हैं, साथ दिन के अंदर से, तो चाहे कौच ले ले ले, चाहे इसका एंट्राकॉल का ले ले, तो किसी का भी एक spray ले ले, तो अल्टर्नेरिया जो लीफ स्पॉट है, उसको वहीं पर ये कंट्रॉल करने में एफेक्टिव पाया ग तो ये जो तौमो मैंने फंजी साइड बताई, अच्छे से जो अल्टर्नेरिया, जो हमारा लीफ स्पॉट या अल्टर्नेरिया लीफ ब्लाइट हम कहलें, इसको अच्छे से कंट्रॉल करता है, तो इसके लिए ये spray आप ले सकते हैं, थोड़े से आप क्या कर सकते हैं, कि जो पत्यां गिरती हैं, मालीजे जो infected पत्यां हैं, वो बात में जड़ेंगी ही, क्योंकि वो ठीक नहीं होती है, जिनमें infection फैल चुगा है, तो वो जड़ जाएंगी, आगे infection आपका नहीं बढ़ेगा, जो आपकी crop है, पौधा है, healthy crop करने लगेगा, लेकिन जो पत्यां गि जाते हैं, अगली बार जिब कोई भी इसकुल की फचल लगाते हैं, तो उसमें जो infection है, वो फिर से आने के chances हो जाएंगे, फिर से उस फचल को फिर के से ये जो पैथोजन है, इंफेक्ट करेगा, फिर आपकी फचल में ये रोग देखने को मिलेगा, तो इसलिए जो भी पार निकाल करके छोड़ दें, जिससे ये आगे हमारा स्वाइल में जो पैथोजन है, वो जीवित ना रहे, तो इस तरीके से आप इसको आसानी से कंट्रॉल कर सकते हैं, तो उमीद अकिसान साथियों, जो आज की जानकार है, आपको अच्छी लगी होगी, जानकर है अच् खाल्द कीगा, आपने बाद!